हेलो फ्रेंज मैं हूँ सेहा वल्कम तुमा चानल फार यू एंड चाहिए आग बात करेंगे मिट सेशन स्कूल एडमिशन की यानि कि अगर साल के बीच में किसी पेरिंग्स को अपने बच्चे का एडमिशन एक स्कूल से दुस्से स्कूल में करवाना है तो एडमिशन करूंगी बहुत ही छोटा सा वीडियो है तो आप इस वीडियो को बिदाउट स्किप आप पूरा जरुड देखेगा क्योंकि यह आपके काम की हो सकती है कही बार ऐसा होता है कि पेरिंट्स को किसी भी वज़े से चाहे उनका वो ट्रांसफर हो गया एक शहर से दूसरे शहर में तो उस कंडिशन में पेरिंट्स अपने बच्चों की तयारी एदिशन टेस्ट के लिए किस तरह से करवाए कही पेरिंट्स इस बादग को लेकर profuse हो जाते हैं नहें यह confusion रहता है कि क्या वो जो दैक्ड़ेश है तयारी करने का वो जिस से लेकर दिसम्बर तक का अब ये एक साल यारी बारह महने एक बच्चा एक क्लास की पढ़ाई करता है तो अगर साल के बीच में यानि कि अगर स्कूल के छे महने बीच गए साथ महने बीच गए या पांच महने बीच गए और बच्चे को उसी क्लास में दूसरे स्कूल में ए एक सेशन होता है उसको आप डिवाइट कर दीजिए छे मेने में फर एक्जांपल अगर सेशन शुरू हुआ एप्रिल से तो एप्रिल में जून जुलाई अगस सप्टेमबर छे मेने हो गए अगर बच्चे का एडमिशन सप्टेमबर या सप्टेमबर के बाद में होना है तो एडमिशन इंटरंस टेस्ट में जो कुशन पेपर होंगे उसका सिलेबर्स जो पिछली क्लास है उससे तो आएगा ही साथ ही करेंट क्लास के सिलेबर्स से भी आएगा अगर बच्चा पढ़ रहा है क्लास फोर्थ में अब सप्टेमबर या सप्टेमबर के बाद अक्टूबर नवंबर दिसंबर कभी भी आपको बच्चे का स्कूल चेंज करना है तो उसमें जो सवाल आएंगे टेस्ट फेपर में वो क्लास फोर्थ के होंगे लेकिन एपरिल से लेकर दिसंबर तक की जो पढ़ाई हुई है उस पे बेस्ट सिलिब्स होगा और क्लास फ्री के बेसिस पे भी कोश्टन आएंगे लेकिन अगर सेप्टेंबर से पहले यानि की एपरिल से सेशन शुरू हुआ और बच्चे का आपको स्कूल चेंज कराना है में मन्त में या जुलाई मन्त में तो ज़ादा तर जो सिलिब्स होगा वो क्लास फ्री के बेस्ट होगा उसी तरह से अगर जानवरी से सेशन शुरू हो रहा है तो जानवरी से आप काउंट कर लेजे जानवरी फेबरिल मार्च अप्रिल में जून यानि जून से पहले अगर बच्चे का एड्मिशन टेस्ट हो रहा है किसी स्कूल में तो जो जादातर कोश्टन होगे वो क्लास 3 के basis पे होगा क्लास 4 के basis पे शायद एक-डो सवाल आजाए लेकिन जादातर कोश्टन होंगे वो क्लास 3 के स्लेबर्स पे होगा लेकिन अगर जून या जून के बार अगस्त में सब्टम्बर में या जुलाई में आप पच्चे का टेस्ट दिलवाते हैं तो उस का जो स्ले ये जो छे मिने भीद गए उसमें क्या-क्या पड़ाई हुई है क्योंकि हो सकता है कि इस school में बच्चों को जो भी class 4th में जानवरी से लेके जून तक पड़ाई हुई है या एप्ल से लेके जुलाय अगस तक जो भी पड़ाई हुई है और उस स्कूल में जो पढ़ाई वी हो सेम होगा तो इसमें आपको confused होने की कोई ज़रत नहीं है क्योंकि अगर आप सेम स्कूल बोर्ड से बच्चों को change करा रहे हैं तो आपको ज़्यादा परिशान होने की ज़रत नहीं है क्योंकि हर एक स्कूल बोर्ड का एक prescribed syllabus होता है हर एक class के लिए तो उसी syllabus पे based हर स्कूल अपना curriculum design करता है यह हो सकता है कि थोड़ा बहुत आगे पीछे हो plus minus कोई topic का हो topics को पढ़ाने का तरीका, उनको elaborate करने का तरीका वो अलग हो सकता है लेकिन जो मोटा मोटा syllabus होता है, curriculum होता है, almost अगर एक स्कूल बोर्ड है तो सब स्कूलों में, चाहिए वो कोई भी XYZ स्कूल है, उस पर ही based उसका syllabus होगा इसलिए जो स्पी स्कूल बोर्ड में बच्चा पर रहा है और उसी स्कूल बोर्ड में आप स्कूल चेंज करा रहे है, तो उसी स्कूल के जो मन्त बीद गए है, उसका आप syllabus उठाए और उन topics को concept बच्चों की त्यारी करवाए क्योंकि बच्चों का concept अगर clear है, तो किसी भी तरह की सवाल का जवाब असानी से दे सकते है तो स्कूल बोर्ड अगर सेम है, तो स्कूल चाहे कोई भी हो, syllabus जितने भी मन्त का हो, वो almost same होता है थोड़े बहुत topics आगे पिछे हो सकते हैं, लेकिन उससे आपको परिशान होने की जुरत नहीं है लेकिन हाँ, अगर आप स्कूल बोर्ड भी चेंज करा रहे हैं स्कूल के साथ-साथ, पर एक्जामपल बच्चा पहले CVSG में पर रहा था, अब आप उसको ICSG में डाल रहे हैं या स्टेट बोर्ड में डाल रहे हैं, तो थोड़ा सा आपको research करना पड़ेगा उस स्कूल बोर्ड में पर रहने वाले बच्चों से आप या तो मिल सकते हैं, उनके पेरिंट से मिलकर आप उनके books और syllabus को देख सकते हैं, या फिर इंटरनेट में भी स्कूल बोर्ड वाइस बहुत सारे syllabus होते हैं, उसे आप देख सकते हैं, उसके basis पे आप बच्चों की त तियारी करा सकते हैं, पर इंपॉर्टन यह है कि जो भी आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं, उसका concept जरूर तियार कीजे, ताकि किसी भी तरह का question pattern बच्चों अच्छे से समझ पाएं, तो यह छोडी से चीज है जिसको आपको ध्यान में रखना हैं, जब भी आप बच्चो की स्कूल के डमिशन इंटरस्टर्स की तियारी करवा रहे हैं, तो उमीद करते हूं, फ्रेंड्स ये वीडियो आपके काम की होगी, तो उसे लाइक और शेयर कीजेगा, और मेरे चालल को भी सब्स्ट्राइब जरूर कीजेगा, थांकियो सो मच फॉर वाचिं इस वीडियो की वे ढाता हैं, जरूर मेरे चालला की तियारी से रहे हैं, तो बत्यादर की तियारी क्वाचिंस येडियो।